स्वागत है आपका pandeybrothers classes में। आज हम डिस्कस करेंगे 7 FEBUARY 2022 के इंपॉर्टेंट current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, गणतंत्र दिवस 2022 के अवसर पर किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की झांकी की थीम थी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट तथा Kashi Vishwanath Dham. One district one product की शुरुआत यूपी में 2018 में हुई थी। काशी विश्वनाथ धाम की स्थापना अहिल्याबाई होलकर ने की थी। बात करें रिपब्लिक डे परेड के अन्य अवार्ड्स की, तो बेस्ट मार्चिंग कंटीजेंट का अवार्ड मिला है इंडियन नेवी तथा सीआईएसएफ को। अगर बात करें रिपब्लिक डे परेड में पॉपुलर चॉइस अवार्ड की या जिसको जनता ने चुना है, तो इस पे नंबर वन पे रही है महाराष्ट्र की झांकी, जिसकी थीम थी biodiversity and state biodiversity symbols of Maharashtra. Number two पे है अपने यूपी की झांकी, जिसकी थीम है one district one product and Kashi Vishwanath Dham. Number three पे इसमें है चे-, जम्मू कश्मीर, जिसकी थीम है changing face of Jammu Kashmir. अगर बात करें पॉपुलर चॉइस अवार्ड में बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट, तो इंडियन एयरफोर्स तथा सीआरपीएफ है। अगर बात करें बेस्ट मिनिस्ट्री का अवार्ड किसको मिला है, तो ये मिला है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को। इसके मंत्री हैं ज्योतिरादित्य जी सिंधिया जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन किसान मजदूर न्याय योजना शुरू की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। बात करें मेघालय की, तो मेघालय में सैफरन बाउल प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। मध्य प्रदेश में पहला जियो पार्क स्थापित किया जा रहा है तथा आंध्र प्रदेश ने तेरह नए जिले बनाने की घोषणा की है। अगर बात करें छत्तीसगढ़ से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की, तो छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। छत्तीसगढ़ के गवर्नर अनुसुईया उइके हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं। छत्तीसगढ़ के लोक नृत्य हैं सैला डांस, सुआ डांस, कर्मा डांस, पाटनी डांस तथा पंडवानी डांस। छत्तीसगढ़ के महोत्सव हैं बस्तर दशहरा, भोरमदेव महोत्सव, आजी कुंभ महोत्सव तथा अर्थ महोत्सव। छत्तीसगढ़ के नेशनल पार्क हैं Indravati national park, Kanger valley national park तथा गुरु घासीदास नेशनल पार्क। अगर बात करें छत्तीसगढ़ से हाल ही के current affairs की, तो छत्तीसगढ़ में मिलेट परियोजना सुनाई गई है। यूएन द्वारा 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया गया है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट घोषित किया गया है। छत्तीसगढ़ में गोधन न्याय योजना शुरू की गई है। छत्तीसगढ़ के नया रायपुर का नाम बदलकर अटल नगर कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ रोजगार योजना चलाई गई है। छत्तीसगढ़ में फोर्टिफाइड राइस डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने किस दिन स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का अनावरण किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पाँच फरवरी। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी स्थापित है हैदराबाद में, या 216 फीट ऊंची है।
यह स्टैचू है रामानुजाचार्य जी की। अगर हम बात करें पीएम मोदी से जुड़े कुछ तथ्यों की तो पीएम मोदी ने राजस्थान में स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया है। पीएम मोदी ने केदारनाथ में आदि गुरु शंकराचार्य की मूर्ति का अनावरण किया है। पीएम मोदी ने इंडिया गेट पर सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति का अनावरण किया है। पीएम मोदी ने बहराइच में महाराजा सुहेलदेव के स्मारक का अनावरण किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस देश ने कैंसर मूनशॉट परियोजना शुरू की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यूएसए। इस योजना के तहत यूएसए का एम है कि दो हज़ार सैंतालीस तक कैंसर से होने वाली मृत्यु को 50 परसेंट तक कर देना। अगर बात करें अदर ऑप्शंस की तो नीदरलैंड में दुनिया का सबसे बड़ा कनाल लॉक ओपन किया गया है। बात करें चाइना की तो चाइना ने अपने यहाँ अभी हाल ही में आर्टिफिशियल मून का परीक्षण किया था। अगर हम बात करें यूएसए से जुड़े इंपॉर्टेंट current affairs की तो यूएसए की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे है। यूएसए की करेंसी है डॉलर। यूएसए के प्रेसिडेंट हैं जो बिडेन। यूएसए में इंडियन एम्बेसडर हैं तरनजीत सिंह संधू। अगर बात करें यूएसए से हाल ही के current affairs की तो माया एंग्लो पहली अश्वेत महिला है यूएसए की, जिनको अमेरिका के सिक्कों पर दर्शाया जाएगा। अमेरिका और बांग्लादेश ने करात समुद्री अभ्यास किया है। अमेरिका 101वां सदस्य बना है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है। गौतम राघवन प्रमुख बनाए गए हैं व्हाइट हाउस प्रेसिडेंशियल पर्सनल्स के। अमेरिका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान तथा उज्बेकिस्तान नया क्वाड ग्रुप बना रहे हैं। अमेरिका ने बिल पास किया है दिवाली को राष्ट्रीय अवकाश घोषित करने के लिए। हाल ही में भारत और अमेरिका ने होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस देश ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, इंडिया ने। इंडिया ने इंग्लैंड को हरा के अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। इंडिया ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप पांचवी बार जीता है। इंडिया ने पहली बार यह world under 19 world cup 2000 में जीता था। बात करें अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था, तो ये वेस्ट इंडीज में हुआ था। अगर बात करें क्रिकेट के अपकमिंग इवेंट की, तो मेंस ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 इंडिया में होगा। वुमेन्स ओडीआई वर्ल्ड कप 2022 न्यूजीलैंड में होगा। Men's T twenty cricket world cup 2022 Australia में होगा। Men's T twenty cricket world cup 2023 South Africa में होगा। बात करें पहला women under 19 cricket world cup 2023, तो ये बांग्लादेश में होगा। अगर हम बात करें आईसीसी की, तो इसकी स्थापना 1909 में हुई थी। आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है। इसके चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सिक्स 2021 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार रहा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यूएसए। अगर बात करें टॉप थ्री व्यापारिक भागीदार इंडिया के, तो नंबर वन पे है यूएसए, नंबर टू पे है चाइना तथा नंबर थ्री पे है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवन, किसे कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट के पद पर नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सोनाली सिंह जी को। अगर हम बात करें अदर ऑप्शंस की, तो शिवानी मीना पहली महिला इंजीनियर हैं माइनिंग्स में। भावना कांत पहली महिला फाइटर पायलट हैं जिन्होंने रिपब्लिक डे के परेड में भाग लिया था। इन्होंने 2020 के रिपब्लिक डे परेड में भाग लिया था। जीसी मुर्मू आपके प्रेजेंट के कैग हैं। अगर हम बात करें रिसेंट अपॉइंटमेंट्स की, तो बी एस पठानिया जी को डीजी नियुक्त किया गया है इंडियन कोस्ट गार्ड का। वी के त्रिपाठी जी सीईओ हैं रेलवे बोर्ड के। अलका मित्तल पहली महिला हेड हैं ओएनजीसी की। एस सोमनाथ चेयरमैन हैं इसरो के। अतुल केशव प्रेसिडेंट हैं यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के। अशोक कुमार को डीजी बनाया गया है national mission for clean Ganga के लिए। रवि मित्तल को हाल ही में चेयरमैन बनाया गया है insolvency and bankruptcy board of India का। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 4 फरवरी 2022 को चौरी चौरा कांड को कितने वर्ष हो गए? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 100 वर्ष। बात करें चौरी चौरा कांड की, तो ये 4 फरवरी 1922 में हुआ था। यह गोरखपुर में हुआ था। इस कांड में चौरी चौरा में एक पुलिस थाने को आग लगा दी जाती है, जिसमें 22 पुलिसकर्मी की मौत हो जाती है। इस कांड से गांधी जी 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस ले लेते हैं। असहयोग आंदोलन वापस ले लेते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 4 फरवरी को। विश्व कैंसर दिवस की थीम है क्लोज द केयर गैप. 4 फरवरी को international day of human fraternity भी मनाया जाता है। अगर बात करें फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज की, तो 1 फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड का स्थापना दिवस मनाया जाता है। 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10, लता मंगेशकर जी का निधन कितने वर्ष की आयु में हुआ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बानवे। बात करें अगर हम लता मंगेशकर जी की, तो इनका जन्म 28 सितंबर 1929 इंदौर में हुआ था।
इनको उपाधि मिली है वॉइस ऑफ मिलेनियम की, क्वीन ऑफ मेलोडी की। इनको पद्म भूषण अवार्ड उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था। लता मंगेशकर जी को दादा साहेब फाल्के अवार्ड 1970 में दिया गया था। लता मंगेशकर जी को पद्म विभूषण 1999 में मिला था तथा लता मंगेशकर जी को भारत रत्न अवार्ड 2001 में मिला था। आप लोगों से कल का सवाल था, भारत का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी कहाँ खोला गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, लखनऊ। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, a little book of India celebrating 75 year of independence के लेखक कौन है? इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज के क्लास की पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको हमारी आज की क्लास पसंद आई होगी और daily ऐसे ही इंपॉर्टेंट current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद।